नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में जो आपकी 10,101 पद पर विज्ञप्ति आई थी, विशेष सर्वेक्षण अमीन, विशेष सर्वेक्षण कानूनगो, विशेष सर्वेक्षण लिपिक और सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के जो पद थे 10,101 पद, इन्हें कैबिनेट के फैसले के बाद इस वैकेंसी को निरस्त कर दिया गया है। क्या बदलाव हुए हैं, क्यों रद्द किया गया है विज्ञापन को, परीक्षा अब कौन लेगा, आगे क्या होगा, मेरिट लिस्ट से पद भरे जाएंगे या नहीं, अब आगे योग्यता क्या होगी और सरकार को ऐसी क्या ज़रूरत पड़ी कि इस विज्ञप्ति को रद्द कर ली गई और नया नियमावली बनाया गया। जी हाँ, केवल इस वैकेंसी के लिए एक नया नियमावली बनाया गया, यानी कि संविदा नियोजन भर्ती की जो नियमावली है उसको ही संशोधन करके 2022 की नई नियमावली बनाई गई। तो पहली चीज़ आपको बता दें कि 2019 की जो नियमावली थी उसके आधार पर 2020 में विज्ञप्ति आई थी। चा-, साढ़े चार हज़ार यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन जो आपकी वैकेंसी थी 4950 पद थे स्पेशल सर्वे अमीन यानी कि विशेष सर्वेक्षण अमीन के, जहाँ पर diploma in civil engineering qualification थी, वहाँ पर उस बहाली को संपन्न किया गया था। लेकिन उस बहाली के अंदर बहुत से फर्जी डिग्रियों के आधार पर चयन हो गया था और बाद में नौकरी करते हुए कई कर्मियों को पक-, पकड़ा गया और पकड़ने के बाद निर्देशालय द्वारा उन्हें निकाल दिया गया। तो वहाँ से विभाग को ये पता चलती है कि इस वैकेंसी में जो फर्जी सर्टिफिकेट है, फर्जी आधार पर काफ़ी ज़्यादा चयन हो गए और विभाग जो है उनकी वेरिफिकेशन करने में असफल हुआ, यानी कि सही से उनका वेरिफिकेशन नहीं कर पा रहे थे और ऐसी विजिलेंस की भी रिपोर्ट आई थी। ऐसा कहना है बिहार सरकार का, यानी कि वो पूरी तरीके से विफल रहे थे फर्जी कैंडिडेट को पहचानने में, इसलिए ऐसी ज़रूरत पड़ी कि नियमावली को बिल्कुल पूरी तरीके से संशोधन करना पड़ा, रद्द करने का ये कारण दिया गया। अब यहाँ लिखा है क्यों रद्द हुआ विज्ञापन, तो कैबिनेट ने बिहार विशेष सर्वेक्षण मानदेय आधारित संविदा नियोजन संशोधन नियमावली 2022 की मंजूरी दी। इसके अनुसार कर्मियों की जो नियुक्ति होगी अब परीक्षा से होगी, यानी कि अब आपको परीक्षा देना पड़ेगा। अब ये परीक्षा लेगा कौन, आपका जो परीक्षा लेगा वो है B C E C E, यानी कि Bihar combined entrance competitive examination आपकी परीक्षा लेगी और परीक्षा लेने के बाद मेरिट लिस्ट बनाएगी। इसलिए अक्टूबर में जारी विज्ञापन रद्द किया गया है। अब आगे क्या होगा, ये जो बी सी ई सी है ये विज्ञापन 10,101 पदों की जगह लगभग डेढ़ गुना यानी कि 15,000 पदों पर विज्ञापन निकालेगी। अगर पदों की संख्या की बात करें तो इससे पहले आपको पता भी है विशेष सर्वेक्षण कानूनगो में सात सौ अंठावन, विशेष सर्वेक्षण अमीन में आठ हज़ार दो सौ सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी में 355 और विशेष सर्वेक्षण लिपिक में 744 पद हैं। योग्यता क्या होगी? एनसीवीटी और एससीवीटी मान्यता प्राप्त द्वारा संस्थानों के प्रशिक्षण प्राप्त योग्यताधारी ही बहाल होंगे। इसके साथ साथ मेरिट लिस्ट से पद भरे जाएंगे। तो यहाँ पे मेंशन है कि बी सी ई सी परीक्षा के बाद जो मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा उसमें आगे भी नियोजन होता रहेगा। विशेष सर्वेक्षण के लिए सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी, विशेष सर्वेक्षण कानूनगो, विशेष सर्वेक्षण अमीन, अमीन, विशेष सर्वेक्षण लिपिक और कार्यालय प्रतिचारी की नियुक्ति अंकों की जगह परीक्षा से होगी। तो अब आपकी जो विज्ञप्ति होगी वो परीक्षा से होगी, चाहे वो इनमें से किसी भी विज्ञप्ति में आते हैं उन सभी के परीक्षा होंगे। कुल पदों के डेढ़ गुना के लिए परीक्षा होगी, ऐसा यहाँ पर मेंशन है। तो आप देख भी सकते हैं दस हज़ार एक सौ एक अमीन बहाली का विज्ञापन रद्द हो गया है और अब ये एग्ज़ाम B C E C E से होगी। अब आप अपना वैल्यूएबल ओपिनियन कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि क्या संभावनाएं रह सकती हैं कि जनवरी अंत तक ये विज्ञप्ति गवर्नमेंट लाइव कर देगी या आगे की क्या संभावना है। बाकी फ्यूचर की सभी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।